नमो ताहि जाते भये अरिहंतादि महान। करि मंगल करि हो महा ग्रंथ करन के काज। जाते मिले समाज सब पावे निज पद राज, पावे निज पद राज। इस भव तरु का मूल एक जानहु मिथ्या भाव। ताको करी निर्मूल अब करिए मोक्ष उपाव, करिए मोक्ष उपाव। मोक्ष मार्ग प्रकाशक नामक ग्रंथ आचार्य कल्प पंडित प्रवर टोडरमल जी साहब की यह सुंदर रचना आठवें अधिकार के अंतर्गत उपदेश की विचित्रता को बतला रहे थे। विचित्र प्रकार का उपदेश होता है, बड़ी अटपटी सी बातें लगती है। कल तो दो तीन बातें ऐसी कह दी थी, शास्त्राभ्यास करना निरर्थक। एकदम तो कोई आदमी सुने तो कहे ये क्या दिमाग तो ठीक है इनका, क्या कह रहे हैं। सामने से एक बात कही कि प्रतिक्रमण करना जहर, अरे गजब हो गया। एक तरफ कह रहे हैं प्रतिक्रमण करना जहर, एक तरफ कह रहे हैं शास्त्राभ्यास निरर्थक। अब सामने वाला तो एकदम दिमाग बौखला जाए ऐसी बातें सुन सुन करके। लेकिन टोडरमल जी ये कह रहे हैं भैया उपदेश का इसी प्रकार का स्वरूप है। क्या जहाँ जैसी बीमारी देखते हैं वहाँ वैसी बात कहते हैं। बीमार कैसा है उसे देखना। बड़े सुंदर ढंग से पंडित जी साहब यहाँ समझाने का प्रयत्न कर रहे हैं, एक एक बात को बहुत गहराई से समझा रहे हैं। काफ़ी बातें कल हमने यहाँ पढ़ ली थी। देखिए, जो कार्य जिस भूमिका के योग्य हो उसी कार्य में शोभता है। कभी-कभी तो ऐसा भी समझ लेना कि नीची भूमिका वाला ऊपर का कार्य करने लगे तो भी वो ठग रहा है, ठगने का प्रयास कर रहा है। और ऊंची भूमिका वाला यदि हीन कार्य करे तब भी वो, अ, शोभता नहीं है। शोभता क्या नहीं है जी? अनर्थ कर रहा है, पाप कर रहा है, ऐसा समझ लीजिए आप। भूमिका के योग्य ही कार्य किया जाना चाहिए। देखिए पेज नंबर 300 पर चर्चा को कुछ आगे बढ़ाते हैं अपन। हिंदी वाली पुस्तकों में 300 नंबर पेज है, गुजराती वाली पुस्तकों में 305 नंबर पेज हैं, कुछ में अलग हैं, दो पाँच पेज आगे का नंबर होगा कुछ और गुजराती पुस्तकों में 311 नंबर पेज है। देखिए बीच में पैराग्राफ 300 पेज हिंदी पुस्तकें, तथा जैसे पाक आदि औषधियाँ पुष्टकारी है। क्या अब ये बहुत पुष्टकारी यदि दिखाई देती है पाक आदि औषधियाँ, तो कहते हैं परंतु ज्वरवान उन्हें ग्रहण करे तो महादोष उत्पन्न हो। क्या अब ये किस तरह की दवाइयाँ होती होगी? ये पाक आदि औषधियाँ ऐसा समझ लीजिए जो पावरफुल होती हो, ताकत के लिए होती हो, हैं?
गर्म दवाई
गर्म दवाइयाँ हैं लेकिन वो ताकत के लिए है। जैसे कहते हैं बीमारी की हालत में यदि ताकत की दवाइयाँ ले ली जाए तो अंदर जो वायरस है वो अंदर के वायरस को भी उससे पोषण मिलता है और वो और ज़्यादा पावरफुल होता है।
आज जाएगा।
ऐसा है आयुर्वेद, मतलब जो ताकत की जो दवाइयाँ हैं वो बीमारी दूर होने के बाद ली जाती है, वीकनेस को दूर करने के लिए। बीमारी के काल में यदि वो ताकत लेवें तो वो जब तक रोग मिटा नहीं है, जब तक वो बैक्टीरिया जो भी कहते हैं उन्हें जैसा भी कहो आप, तो वो जब तक मरेंगे नहीं तब तक वो जो जो शरीर के पोषण के लिए दिया जा रहा है वो अंदर उन वायरस के पोषण में निमित्त बन जाता है। ऐसा है। तो पंडित जी यहाँ कह रहे हैं कि भैया जो पुष्टकारी औषधियाँ थी, अभी कह रहे हैं ऐसा पोषण करने के लिए, पोषण करने के लिए, तो ज्वरवान उन्हें ग्रहण करे तो महादोष उत्पन्न हो, बहुत महान दोष उसमें उत्पन्न होगा, है ना। उसी प्रकार ऊंचा धर्म बहुत भला है। खतरनाक बात कहते हैं पंडित जी, कदम कदम पे ऐसे उल्ट उलट पुलट बातें कह रहे हैं। पिछले दो दिन से अपन देख रहे हैं पंडित जी को क्या हो गया है। ये कह रहे हैं उसी प्रकार ऊंचा धर्म बहुत भला है, परंतु परंतु अपने विकार भाव दूर न हो और ऊंचे धर्म का ग्रहण करे तो महान दोष उत्पन्न होगा। इसका मतलब यह है अंदर में जब तक पवित्रता नहीं हो तब तक ऊंचा वेश अंगीकार नहीं करना। अंदर में जब तक मिथ्यात्व नहीं गया हो, अनंतानुबंधी अप्रत्याख्यानावरण और प्रत्याख्यानावरण के अभाव की स्थिति न दिख रही हो, इतनी परिपक्वता पात्रता न हो, तब तक मुनि धर्म अंगीकार नहीं करना। अंदर में यदि मिथ्यात्व अनंतानुबंधी अप्रत्याख्यान के अभाव जैसी पावरफुल स्थिति अंदर में नहीं हो तब तक व्रताधिक अंगीकार नहीं करना।
अंदर में मिथ्यात्व और अनंतानुबंधी गई नहीं है, और जबरन बाहर में, यहाँ तो मिथ्यात्व जैसा महापाप बैठा हुआ है और बाहर में धारण कर लिया, अंगीकार कर लिया सब कुछ, तो बोले क्या होगा? ये कह रहे हैं उल्टा महान दोष उत्पन्न करेगा, भूमिका तो है नहीं, वेश को लजाएगा और क्या करेगा। ये टोडरमल जी साहब का परंतु वास्तव में बड़ा खतरनाक है, हैं? ऊंचा धर्म बहुत भला है भाई, धर्म तो बहुत भला है, बात तो बहुत ऊंची है और होनी चाहिए। ऊंची बात जीवन में होना, उपदेश तो उसी का दिया जाता है हमेशा, परंतु अपने विकार भाव दूर न हो। क्या अपने विकार भाव ही दूर नहीं हुए हो और ऊंचे धर्म को ग्रहण कर लेवे, अंदर में शक्ति नहीं है, अंदर में योग्यता नहीं है, अंदर में उस तरह की भावभूमि तैयार हुई नहीं है, और आपने क्या किया कि चटाई पे सोना शुरू कर दिया। अब क्या होगा? कमर दुखेगी और उल्टा सीधा काम करेगा, और क्या होगा? खींचतान होगी, उठापटक होगी, क्या महान दोष उत्पन्न हुआ। और उदाहरण दे रहे हैं पंडित जी साहब, पंडित जी साहब जो उदाहरण दे रहे हैं, इन उदाहरणों को एक बार देख लेना गहराई से क्या कह रहे हैं। सच में हमारी ताकत नहीं है, और आज यदि हम लोग लिखने की कोशिश करें, हम इतना बोल भी पा रहे हैं तो हमारे बोलने के पीछे बल है पंडित जी टोडरमल जी साहब का। ये 300 साल पहले की लिखी हुई शास्त्र की पंक्तियां हैं, इसलिए हम इतना बोल पाते हैं दृढ़ता से। यदि ये पंक्तियां यहाँ लिखी हुई नहीं होती तो स्वतंत्र किसी की हिम्मत हो तो बोल करके दिखाए। हम कैसे कहें? देखो यहाँ उदाहरण है, जैसे अपना अशुभ विकार भी नहीं छूटा हो और निर्विकल्प दशा को अंगीकार करे, अभी तो पाप ही नहीं छूटा है और निर्विकल्प दशा को अंगीकार करके बैठने की कोशिश कर रहा है, तो उल्टा विकार बढ़ेगा। अब जरा पंडित जी साहब की इन इन बातों को थोड़ा एक बार गहराई से समझना। ये व्यक्ति निर्विकल्प होने की कोशिश कर रहा है, ये कह रहा है यहाँ अरे मैं तो अभी साधना करने के लिए बैठता हूँ, हाथ पे हाथ धर करके बैठ गया हैं, और ऐसे आंखें बंद करके बैठ गया, निर्विकल्प हो जाऊंगा, निर्विकल्प। तो ये टोडरमल जी कह रहे हैं तो एक बात बता तो सही, क्या तेरे पाप छूट गए हैं क्या? कि नहीं पाप तो नहीं छूटे हैं। तो जो तू निर्विकल्प होने का प्रयास करेगा भैया सुन, ये निर्विकल्प होने के प्रयास में तू मन को एकाग्र तो कर नहीं पाएगा और मन में उल्टे पाप और चलेंगे। क्या होता है, बहुत सारे लोग इस तरह की बात कहते हैं, जब हम जाप करने लगते हैं, जब हम ध्यान करने लगते हैं, जब हम उपयोग को एकाग्र करने के लिए बैठते हैं, तो इतने ज़्यादा संकल्प विकल्प चलते हैं, इतने ज़्यादा चलते हैं, पंडित जी क्या बताएं, नॉर्मल वे में इतने नहीं चलते हैं जितने कि उस काल में चलते हैं। इसका मतलब ये है कि अभी शायद भावभूमि तैयार नहीं हुई है, अभी आप उसके योग्य नहीं हो। पहले मोटा मोटा कचरा साफ किया जाता है, बाद में पोंछा लगाया जाता है। आप पहले पोंछा लगाने के लिए तैयार हो गए, काम तो ऊंचा है, काम तो ऊंचा है भाई साहब, क्या, लेकिन ऊंचा काम हो तो देखो तो सही जरा पहले। क्या कितने सुंदर वाक्य है। ये कह रहे हैं साहब निर्विकल्प दशा को अंगीकार करे, अच्छी बात है, क्यों नहीं करे, तो बहुत अच्छी बात है पंडित जी, इतना अच्छा उपदेश दे रहे हो आप। निर्विकल्प दशा का उपदेश दिया जाना चाहिए, यही उपदेश होना चाहिए, हर आदमी को निर्विकल्प होने का ही उपदेश दो। क्या निर्विकल्प होने का ही उपदेश दो, निर्विकल्प होने का ही उपदेश दिया जाना चाहिए कि बात तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन निर्विकल्प होने का उपदेश देवें और इसको तो अभी घर गृहस्थी के विकल्प चल रहे हैं, बिजनेस के विकल्प चल रहे हैं, काम धाम के विकल्प चल रहे हैं, दुनिया भर की उठापटक चल रही है, कषाय के भाव दौड़ रहे हैं, तो जब ये आंख बंद करके निर्विकल्प होने की तो बात करेगा, दशा तो निर्विकल्प अंगीकार करने की कोशिश करेगा, अंदर में दशा है नहीं, अंदर में वो भूमिका हुई नहीं, तो क्या होगा यार, वो नालायक, उसको तो कोई बात नहीं। अब ये आंख बंद करके बैठा है और अंदर में कोई नालायक दिखाई दे रहा है, कोई दुष्ट दिखाई दे रहा है, कोई पापी दिखाई दे रहा है, उसको तो देख लूंगा मैं, उसका तो ऐसा हो जाएगा। बिजनेस का दिखाई दे रहा है, किससे कितने पैसे लेने हैं, कितने देने हैं, ये हिसाब किताब दिखाई दे रहा है। ये पंडित जी साहब कह रहे हैं ये निर्विकल्प दशा अंगीकार करे, निर्विकल्प हो जावे तो बहुत अच्छा है। ध्यान दीजिएगा क्या कह रहे हैं, बात गहराई से समझने की चेष्टा करना। निर्विकल्प हो जाए तो बहुत अच्छा है, लेकिन निर्विकल्प दशा अंगीकार करे, शब्दों के अंदर गहराई है। जो शब्द प्रयोग किए गए हैं वे शब्द बहुत सोच समझ करके प्रयोग किए गए हैं। ये पंडित जी ये नहीं कह रहे हैं कि निर्विकल्प मत होना, कि निर्विकल्प हो जाओगे तो उल्टा अकार्यकारी हो जाएगा, ऐसा नहीं, नहीं, नहीं। क्या निर्विकल्प हो जाओगे तो अकार्यकारी नहीं है, निर्विकल्प हो जाओगे तो धन्य हो जाओगे, निर्विकल्प हो जाओगे तो महान हो जाओगे, निर्विकल्प हो जाओगे तो अतीन्द्रिय आनंद का रसास्वादन करोगे। इसलिए निर्विकल्प होने का निषेध नहीं है, लेकिन निर्विकल्प पने का चोला पहन लेने का निषेध है। क्या हमने निर्विकल्प का चोला पहन लिया, निर्विकल्प का वेश धारण कर लिया, दुनिया देख देख करके कहे अरे भाई साहब, अरे ये तो देखो ध्यान कर रहे हैं, ध्यान कर रहे हैं। अब दुनिया तो देख रही है ध्यान कर रहे हैं, क्या अब अंदर में क्या चल रहा है ये हमारी हम ही जानते हैं, आपकी आप ही जानते हैं, दुनिया की दुनिया जानती है। क्या किसकी भूमिका में क्या चल रहा है, किसके अंदर में क्या बात चल रही है, ये कौन जाने, किसे जाने, बतलाइए। क्या कितना सुंदर शब्द है, निर्विकल्प दशा को अंगीकार करे तो उल्टा विकार बढ़ेगा। ये बात कौन कहे दुनिया में, कह करके तो देखो, निर्विकल्प दशा अंगीकार करे तो विकार बढ़ेगा। अब कोई व्यक्ति कहेगा पागल हो गया यार, आप कैसी बात कर रहे हो, निर्विकल्प दशा अंगीकार करना तो बहुत अच्छा होता है। क्या निर्विकल्प दशा अंगीकार करना तो बहुत अच्छी बात है। अरे दशा की चर्चा कर रहे हैं, दशा क्या निर्विकल्प दशा अंगीकार की है आपने, उल्टा विकार बढ़ेगा, विकार बढ़ेगा। जैसे कहते हैं ना, खाली दिमाग शैतान का घर, ये जो कहावत चलती है, आपने निर्विकल्प दशा अंगीकार तो कर ली और आत्मा का अवलंबन है नहीं, आत्मा के बारे में जाने नहीं, तो क्या होगा? शैतान का घर है, उल्टे सीधे विचार चलेंगे। आत्मा तो जाना ही नहीं, आत्मा को तो समझा ही नहीं, आत्मा के गुणधर्म शक्तियों को तो जानता पहचानता ही नहीं है, तो इस दशा को अंगीकार करके करेगा क्या? कि नहीं नहीं साहब, हमने निर्विकल्प दशा की बहुत महिमा सुनी थी एक बार, निर्विकल्प दशा की काफी महिमा सुनी है, निर्विकल्प होना चाहिए, निर्विकल्प होना चाहिए, ये बात हमने सुनी है, तो फिर क्या करें? हो जाए निर्विकल्प, हो जाओ। तो कैसे होंगे कि निर्विकल्प जो लोग होते हैं वे हाथ पे हाथ धर के बैठते हैं, निर्विकल्प जो लोग होते हैं वे आंखें बंद करके बैठते हैं, निर्विकल्प जो लोग होते हैं वे आसन लगा करके बैठते हैं। तो तू नकल कर रहा है, चार हजार राजाओं की तरह भ्रष्ट हो गए थे, ऋषभदेव के साथ में दीक्षा ले ली थी। जैसे चार हजार राजा भ्रष्ट हो गए थे वैसे भ्रष्ट होने का काम कर रहा है। जैसे पुष्प डाल ने वेश अंगीकार कर लिया था वारीशेण के साथ में, वारीशेण के पास में दीक्षा ले ली थी, उसी तरह से ये काम कर रहा है। ध्यान नहीं हो रहा है, आत्मा नहीं पकड़ में आ रहा है, लेकिन आत्म ध्यान का ढोंग हो रहा है, आत्म ध्यान का नाटक हो रहा है, तो उल्टा विकार बढ़ेगा। विकार कैसे बढ़ेगा ये बतलाइए। विकार ऐसे बढ़ेगा कि खाली दिमाग शैतान का घर, ये विकार बढ़ेगा। और क्या कहें, क्या अंतर से होती है जो निर्विकल्प दशा। दशा माने ये जो दशा शब्द का प्रयोग कर रहे हैं पंडित जी साहब, ये दशा माने फोटो खींचने पर दिखाई दे रहा है निर्विकल्प। क्या देखिए क्या कह रहे हैं, सुनो सुनो एक एक शब्द। अभी उदाहरण दिया है पंडित जी साहब ने यहां निर्विकल्प के संदर्भ में। क्या उद, जैसे यहां उदाहरण, जैसे अपना अशुभ विकार भी नहीं छूटा हो। क्या किन की बात भाई, जिनका अशुभ छूट गया, जिनका पाप छूट गया, जो शुभ भाव के अंदर बहुत काल व्यतीत करते रहते हैं, अब वे लोग शुद्धोपयोग का प्रयत्न करें तो बड़ी अच्छी बात है। लेकिन अशुभ तो छूटा नहीं है, घर गृहस्थी तो छूटी नहीं है, काम धाम तो छूटा नहीं है। मैं नहीं कहता हूं घर गृहस्थी छोड़ करके ही बैठो, क्या घर नहीं छूटने का मतलब घर के प्रति ममत्व तो छूटा नहीं है। क्या तो क्या करें साहब, उठापटक ही दिखती रहती है। अभी तो विकार चलता रहता है, अभी तो सामाजिक राजनीति में उलझा रहता है, अभी तो मंदिर की राजनीति में उलझा रहता है, अभी तो सोशल ग्रुप और सोशल मीडिया और ये सारी चीज़ें दिमाग में चलती रहती है। अभी तो लोगों के द्वारा कहे गए, अभी क्या होगा, आप यदि आंख बंद करके बैठ जाएंगे तो बच्चे ने क्या जवाब दिया था तुम्हारे को पलट करके सुबह, वो दिलो दिमाग में घूमता रहेगा, यार मेरे बच्चे ने ऐसा जवाब दे दिया, यही सुनना बाकी रह गया था यार, बड़ा कैसा यार बच्चा मेरे साथ ऐसा कर सकता है यार, पत्नी ने मेरे को ऐसा कह दिया यार, हस्बैंड मेरे को ऐसा कह दिया, मैं तो यार बड़ा अफसोस हो रहा है मेरे को, मेरे दिल को बहुत बड़ा झटका लगा है, मैं मैं सोच नहीं सकता हूँ मैं क्या करूँ। अब अब ये सोच रहा है क्या करो बोलो, मेरी बहू ने मेरे से ऐसा कह दिया, मेरी सास ने मेरे को ऐसा कह दिया, मेरी सास, और यार मैं तो मैं तो कितना मैं उनको माँ जैसा समझती थी, लेकिन सच में वो तो माँ तो दूर सास कहलाने के लायक भी नहीं है। क्या मेरी बहू ने ऐसा कर लिया मेरे साथ में, मैं तो उसको बेटी जैसा समझती थी तो वो बहू कहलाने के लायक भी नहीं है। मेरा बेटा, सगा बेटा, एक ही बेटा है, मैं उसके लिए क्या क्या नहीं किया मैंने, और वो मेरे लिए ऐसा कर रहा है। अब बेटा बाप के लिए सोच रहा है, बाप बेटे के लिए सोच रहा है, पति पत्नी के लिए, पत्नी पति के लिए, सास बहू के लिए, बहू सास के लिए, अब क्या चलेगा बतलाओ मेरे को घर गृहस्थी। अरे उसने मेरे साथ में इतना पैसा ले लिया, ईमानदार बन करके आया था, मैं उसको दोस्त समझता था, वो मेरा दुश्मन। अब ये क्या चलेगा बोलो? पाप तो छूटे नहीं है ना, यदि पाप नहीं छूटेंगे तो यही यही तो सब चलेगा, और क्या चलेगा दिमाग में? क्या संजय जी भाई साहब, दिमाग में यही सारी तो बातें चलेगी उठा पटक। टोडरमल जी कह रहे हैं अशुभ विकार तो छूटा नहीं है, अशुभ विकार भी नहीं छूटा क्या, और निर्विकल्प ध्यान को अंगीकार करे तो उल्टा विकार बढ़ेगा। तथा भोजन आदि, अब नया नया उदाहरण दे रहे हैं, भोजन आदि विषयों में आसक्त हो, खूब आसक्ति है भोजन के प्रति, जबरदस्त आसक्ति बैठी हुई है, भोजन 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 क्या, और आरंभ आदि धर्म को, आरंभ त्याग आदि धर्म को अंगीकार करे तो दोष ही उत्पन्न होगा। क्या करो बोलो? आरंभ त्याग प्रतिमा है, प्रतिमाधारी व्यक्ति है ये, क्या अभी ये आरंभ त्याग धर्म को अंगीकार कर लिया, अरे नहीं नहीं साहब हम तो आरंभ त्याग प्रतिमाधारी हो गए। अच्छा, अब अब आरंभ त्याग प्रतिमा वाले अब आदेश नहीं दे सकते, अब भोजन के लिए नहीं कह सकते, क्या अब अब क्या होगा? अब मन में आसक्ति तो छूटी नहीं है, बार बार में विकल्प तो आते हैं, यार आज ये क्यों नहीं बनाया इन्होंने, ये बना लेना चाहिए था, मौसम इतना ठंडा हो रहा है, इस ठंडे मौसम के अंदर थोड़ा गरम गरम बन जाता, अब मैं क्या कहूँ, इनको खुद को ही सोचना चाहिए, कभी तो सोचना चाहिए, मेरे गले में ऐसी तकलीफ हो रही है, थोड़ा इनको ऐसा बना लेना चाहिए था, थोड़ा ऐसा कर लेना। अब भोजन की आसक्ति तो टूटी नहीं है क्या, अभी बादाम का हलवा खाने की इच्छा हो रही है, अभी हलवे की इच्छा हो रही है, अभी पकौड़ी की इच्छा हो रही है, अभी खीर खाने का मन कर रहा है। ये कह रहे हैं भोजन आदि विषयों में, और आदि विषयों के अंदर सब लगा लेना, क्या क्या कहें, भोजन तो एक शब्द है। तो आसक्ति तो टूटी नहीं है और धर्म अंगीकार कर लिया ऊंचा, तो क्या होगा, दोष ही उत्पन्न करेगा। और देखो इसके आगे एक और लाइन सुन लो जरा। तथा जैसे व्यापार आदि करने का विकार तो छूटे नहीं, बड़ी गंभीर बात कह दी है साहब यहां पर। क्या विकार व्यापार आदि कार्य करने का विकार तो छूटे नहीं, पिताजी साहब क्या व्यापार आदि करने का विकल्प नहीं छूटा है, अभी अभी आसक्ति छूटी नहीं है, अभी तो मन उठा पटक के अंदर लगा रहता है व्यापार आदि के अंदर, क्या छूटे नहीं। और त्याग के वेश रूप धर्म अंगीकार करे तो क्या करेगा, बोलो। बिल तो कह रहे हैं टोडरमल जी साहब महान दोष उत्पन्न होगा। इसी प्रकार अन्यत्र जान लेना। क्या कह दिया, त्याग के वेश रूप धर्म अंगीकार कर लिया। शब्द तो पंडित जी साहब के ऐसे ही हैं, त्याग के वेश माने पंचम गुणस्थानवर्ती हो गए, ब्रह्मचारी हो गए, एलक शुल्लक हो गए, मुनिव्रत अंगीकार कर लिया, बिजनेस करने की वृत्ति और आसक्ति तो छूटी ही नहीं। तो अब क्या करेंगे कि अब त्यागी व्रति का वेश अंगीकार करके अब बिजनेस करते रहेंगे, अब खींचतान करते रहेंगे, अब बार्गेनिंग करते रहेंगे। तुम्हें पाँच लाख देना पड़ेगा, नहीं नहीं ग्यारह तो देना ही पड़ेगा, महाराज पंडित जी साहब मैं पाँच से ज़्यादा नहीं दे सकता। अरे क्या बात करता है यार, मेरा आशीर्वाद है तेरे साथ में, तू चिंता मत कर। अब वो थोड़ा सा, थोड़ा तो बढ़ा, थोड़ा तो बढ़ा, अब अब तू बिजनेस कर रहा है, यहाँ पर क्या चल रहा है बता मेरे को, बोलो। ए, एक कमरा तो तेरे तेरे नाम लिख दिया मैंने, एक कमरा तो तेरी तरफ से बनेगा, ये ये तो तेरी तरफ से होगा भैया, सोचना जरा। अब अब ये जो बिजनेस वाली जो मेंटेलिटी है ना, इससे इतना पैसा आ जाएगा, इससे इतना आ जाएगा, इसका हिसाब किताब यार व्यवस्था तो करनी पड़ेगी, अब इतना बड़ा आयोजन करना है तो अब क्या क्या कहाँ से होगा। उस सेठ को बोला मेरे मेरे नाम से बोलना, वो देगा, उनसे कहना उन्होंने कहा है, पंडित जी ने कहा है, त्यागी जी ने कहा है, व्रती जो है महात्मा जी ने कहा है, ऐसा ऐसा आदेश है। अब अब ये ऐसे काम हो रहे हैं, बोलो। मैं टोडरमल जी की लाइनें कह रहा हूं जो टोडरमल जी साहब ने यहां लिखी है, अपनी तरफ से कोई नमक मिर्च मिलाने की कोशिश नहीं कर रहा हूं, सिर्फ लाइन का भाव स्पष्ट हो जाए हमारे दिलो दिमाग में, उतना ही प्रयास कर रहा हूं। किसी पर कोई उंगली उठाने का अभिप्राय नहीं है, लेकिन पंडित जी ये कह रहे हैं अपने आप को देखना, अपने आप को टटोलना, कहीं ऐसा नहीं हो जाए कि हम दूसरों को धोखा देते देते स्वयं धोखा खा जाएं। ये दुर्लभ मनुष्य जीवन ये बर्बाद नहीं हो जाए कहीं इस तरह से।
देखो क्या कह रहे हैं, बहुत बहुत गजब की लाइन है। व्यापार आदि के संदर्भ में क्या कह दिया है, क्या अब क्या फल बतलाएं भाई साहब, प्रमोद जी भाई साहब, ये सारी दशा, इन सब का फल तो अनंत संसार है जी, निगोद के अलावा और क्या फल बतलाएंगे। सारा फल घूम फिर करके एक ही आता है। आप कहीं भी उल्टे उल्टे होते रहो, उल्टे सीधे काम करते रहो, फल तो एक ही है, अनंत संसार है, और क्या है। क्या टोडरमल जी बहुत बड़े ज्योतिषी थे, टोडरमल जी बहुत बड़े निमित्त ज्ञानी थे, टोडरमल जी को बहुत बड़ा भाव वासन था, टोडरमल जी भविष्य वेत्ता थे, टोडरमल जी फ्यूचर देखते थे, टोडरमल जी ने भविष्य देखा है, टोडरमल जी ने 300 साल बाद की दशाएं देखी है, 3000 साल बाद में भी क्या घटनाएं घटने वाली है वो सब टोडरमल जी को सब पता था। क्या थे टोडरमल जी साहब पता नहीं आपको। क्या उनकी लाइनों को देखो तो सब बातें पता लगती है पंडित जी को। क्या आयुर्वेद के भी ज्ञाता थे, गणित के भी ज्ञाता थे, इनकी कृतियों को देखते हैं तो पता लगता है हमारे को, सब कुछ टोडरमल जी के पास में था। फल तो परिणामों का ही लगेगा। और भैया वेद विज्ञान यदि है नहीं, समझ लीजिए आप, तो फिर अनंत संसार है, सबका एक ही फल है। कई बार कई लोग पूछते हैं, पंडित जी किसी के साथ में धोखा कर दिया, इसका फल क्या मिलेगा? पंडित जी किसी के पैसे खा गए, इसका फल क्या मिलेगा? पंडित जी मंदिर में जाकर के ऐसा चोरी का भाव आ गया, फल क्या मिलेगा? पंडित जी प्रवचन सुनने का भाव नहीं आ रहा, फल क्या मिलेगा? अरे किस किस का क्या क्या फल बतलाएं आपको, एक एक चीज़ का अलग अलग फल बतलाया जाता है क्या? सारे फल एक साथ मिलते हैं, सब निगोद में जाकर के सारे फल फलित हो जाएंगे। क्या करें, एक एक चीज का बतलाएं। नरक कौन से नरक में जाएगा पंडित जी ये बता दो आप। लोग इस तरह के प्रश्न करते हैं, बहुत बार आते हैं, आज से नहीं, हमेशा से ही इस तरह के प्रश्न आते रहे और आते ही रहेंगे इस तरह के प्रश्न। थोड़ी बहुत भी ना समझी होती है, पंडित जी अब बताओ तो सही पंडित जी ये किसका फल है, ये अभी किसका फल बतलाएं जीवन में। अच्छा रावण नरक में गया, किसका फल बतलाएं बोलो? प्रथमानुयोग की शैली अपना लो, बुरे कार्य का बुरा नतीजा, और क्या कहें, सीता का हरण किया था, और और क्या कहें, कुछ नहीं कहा जा सकता है किसी के बारे में, क्योंकि पूरे जीवन भर का लेखा जोखा होकर के हिसाब किताब निकलता है, ऐसा निचोड़ निकलता है, तब जाकर के उसका फल कहीं किसी भाव में जाकर के दिखाई देता है। एक वाक्य किसी ने कह दिया, अब उसका फल बतला दिया हमने नरक, और फिर उसके बाद में तो उसने दीक्षा ले ली, भावलिंगी हो गया, और वो तो केवल ज्ञान प्राप्त कर लिया। अब किसका क्या फल बतलाएं? क्षण क्षण में तो परिणाम बदलते रहते, हर क्षण के परिणाम का फल अलग अलग प्रकार का होता है। आप एक एक फल क्या जानना चाहते हैं आप? पंडित जी मंदिर से द्रव्य चुरा करके ले आए, अब क्या फल होगा? पंडित जी मंदिर की मकान इन्होंने अपने कब्जे में ले लिया, क्या फल मिलेगा इनका? अरे क्या क्या फल बतलाएं एक एक चीज का। निर्माल्य ले लिया पंडित जी, इनको क्या फल मिलेगा? दान का पैसा खा गए पंडित जी, इनको क्या फल मिलेगा? पंडित जी इन्होंने उनकी निंदा करी, इनको क्या फल मिलेगा? अरे हम क्या फल बतलाएं एक एक चीज का। एक बतला दिया हमने, अनंत संसार है खोटे कार्य का फल, और क्या जानना है आपको?
निगोद है, अनंत काल तक संसार में रुलते रहेंगे, ऐसा है भाई साहब। जिसने आत्मा को नहीं जाना, जिसने अपने आप को नहीं जाना, जिसने अपने त्रिकाली ध्रुव ज्ञायक भगवान आत्मा का अवलंबन नहीं लिया, अब तुम कुछ भी करते रहो, एक ही फल है, निगोद। नहीं नहीं साहब पंडित जी आपने तो निगोद बतलाया था और हमें तो पता लगा बाद में कि वो तो स्वर्ग में चले गए, चले गए होंगे, वाया स्वर्ग होकर के निगोद में चला जाएगा, क्या फर्क पड़ गया उसमें?
आयु बन गए होंगे, आयु बन गई होगी।
क्या नहीं नहीं आपने तो निगोद बतलाया था और हमने देखा कि वो तो वहाँ वहाँ चले गए, इधर चले, अरे क्या कहाँ चले गए, जाना तो निगोद में ही है, फाइनली हेडक्वार्टर तो वही है, बीच में रूट चेंज कर लिया, थोड़ा सा इधर होकर के चले गए तो क्या हो गया उसमें? क्या कुछ कुछ हासिल होने वाला नहीं है इन सब चीजों से। इसलिए कुल मिलाकर के आत्म कल्याण की तरफ हमारे को बढ़ना चाहिए। क्या क्या देखिए क्या कह रहे हैं, जैसे व्यापार आदि करने का विकार तो छूटे नहीं, क्या व्यापार आदि कार्य का विकार तो छूटे नहीं, विकार ही नहीं छूटा अंदर से, व्यापार करने की आसक्ति नहीं छूटी, धन के प्रति आसक्ति नहीं छूटी, हिसाब किताब लेन देन का बड़ा पक्का है, ये सारे काम तो छूटे नहीं है। अरे देखो भाई, कोई इंजीनियर है, अब इंजीनियर है, अब वो दीक्षा ले ली उसने, त्यागी हो गया, तो अब वो इंजीनियर पना तो छोड़ दिया, लेकिन पहले पैसा कमाने के लिए करता था, अब मंदिरों के लिए करता है, तो वो तो दिशा बदल गई, बात तो वही है, और क्या है, काम तो वही कर रहा है, क्या काम तो वही हुआ ना। पहले बहुत बड़े सीए थे साहब, अकाउंटेंट थे, सीए थे, तो अब क्या कर दिया, अब त्याग करने के बाद में भी अब संघ में क्या कर रहे हैं, बोले आप चिंता मत करो, मैं सारा हिसाब किताब, मैं पहले बैंक में था और मैं पहले ऐसा था और मैं पहले अकाउंटेंट था और मैं सीए था, सबको पता है आप लोगों को, हाँ इनको दे दो यार, ये हिसाब किताब बराबर संभाल लेंगे। तो ये ये हिसाब किताब के लिए त्याग थोड़ी ना किया है। असली काम ये है आसक्ति टूटनी चाहिए, असली काम ये है अंतरंग का विकार मिटना चाहिए, असली काम ये है अंदर से बदलाव होना चाहिए, ऊपर का वेश बदलने से कुछ नहीं होता है। जैसे व्यापार आदि करने का विकार तो छूटे नहीं, ये विकार तो छूटे नहीं, और त्याग के वेश रूप, त्याग के भेष रूप, ओहो, त्याग के भेष रूप धर्म अंगीकार करे, ओहो, त्याग के वेश रूप धर्म अंगीकार करे, महान दोष है, महान दोष है। क्या त्याग के वेश रूप वेश अंगीकार करे तो महान दोष उत्पन्न होगा। इसी प्रकार अन्यत्र जानना, क्या इसी प्रकार अन्यत्र जानना शब्द कह दिए पंडित जी ने, क्या कहें। चलिए और देखते हैं आगे जरा क्या क्या लिख रहे हैं पंडित जी साहब। इसी प्रकार और भी सच्चे विचार से उपदेश को यथार्थ अंगीकार करना। अभी टोडरमल जी जान रहे हैं, हमें पता है हमारी टांग खींचने वाले कई लोग होंगे, हमें पता है, जैसा टोडरमल जी को पता था ऐसा मुझे भी पता है। कदाचित मेरी ये कुछ बातें कुछ लोगों को पसंद नहीं आए, लेकिन पसंद क्यों नहीं आए भैया जिनवाणी की बातें? इसमें नापसंद का क्या सवाल है? हम किसी की व्यक्तिगत बात तो कर नहीं रहे हैं, और यदि कोई व्यक्ति व्यक्तिगत ले रहा है तो फिर ऐसा लगता है कि वो दाढ़ी में तिनका जैसी कहावत है ना, ऐसा है। सेल्फ असेसमेंट के लिए I L Jain साहब बिल्कुल ऐसा है। क्या कहें, हम तो जो बात कह रहे हैं ये बात तो आगम की कह रहे हैं भैया, और दुनिया हमें कितना भी बुरा भला कहती रहे, हम तो कहने से चूकेंगे नहीं। प्रमोद जी भाई साहब, क्या हम तो कहने से चूकेंगे नहीं क्या? और हम नहीं कहेंगे तो कौन कहेगा, ये बताओ। हम तो ये सोचते हैं यदि हम सच्ची बात नहीं बतलाएंगे तो कौन कहेगा? हमें किसी का लोभ लालच तो है नहीं, क्या हमें किसी से कुछ लेना देना तो है नहीं, हमें दो पैसे किसी से चाहिए नहीं, हमें दो अंगूठे आपके चाहिए नहीं। लाइक कर दिया साहब, लाइक कर दिया, हमें तो चाहिए नहीं। किसी ने डिसलाइक कर दिया तो हमें कौन सा फर्क पड़ गया उससे? आप लाइक करो चाहे डिसलाइक करो, आप अपशब्द कहो चाहे अच्छी बातें कहो, आपको जो कहना हो जो कहो। हाँ, हम तो आगम के अनुसार जो बातें जचेगी सो कहेंगे, हमें हमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है उससे। क्या सच्ची बातें कहने से चूकेंगे नहीं। अरे टोडरमल जी ने प्राण दे दिए इन बातों को लिख लिख करके। हम टोडरमल जी ने जब प्राण दे दिए तो हमारे तो प्राण तो नहीं ले रहा है कोई आदमी। मतलब हम तो उस लेवल तक जा सकते हैं जिस लेवल तक हमारे प्राण हरण करने की कोई व्यक्ति सोचे। बोलो, उस लेवल तक हम सत्य, सत्य का प्रतिपादन करेंगे। टोडरमल जी के शिष्य हैं, क्या प्रेरणा मिलती है टोडरमल जी की गद्दी से, प्रेरणा मिलती है टोडरमल जी के मंदिर से। क्या टोडरमल जी साहब आपके, आपके अनुयायी हैं, आपके शिष्य हैं, आपका अनुसरण करेंगे, कोई बात नहीं। जिन धर्म जिन धर्म, क्या तेरी रक्षा में प्राणों को तज जाएंगे। बातें कहने के लिए नहीं है। देखो जरा क्या कह रहे हैं, सुनो जरा, बातें बड़ी गंभीर है भैया, बहुत सुंदर सुंदर बातें हैं, अच्छी अच्छी बातें हैं, जरा देखना। अच्छी बातें अंगीकार करने के लिए है, उपदेश आपके लिए नहीं है, उपदेश अपने आप के लिए, ठीक है ना। सुनो जरा क्या कह रहे हैं। इसी प्रकार और भी सच्चे विचार से उपदेश को, सच्चे विचार से विचार सच्चा करना भैया, क्या कह रहे हैं, इसी प्रकार और भी सच्चे विचार से उपदेश को यथार्थ अंगी जानकर अंगीकार करना, उपदेश को अंगीकार करना, यथार्थ जानकर अंगीकार करना। बहुत विस्तार कहां तक कहें, कह दिया पंडित जी साहब ने, और ये भी समझ लिया पंडित जी साहब ने, हम कहां तक विस्तार कहें। क्या अपने को सम्यक ज्ञान होने पर स्वयं ही को यथार्थ भासित होता है। कौन कितने पानी में है भाई साहब, क्या कौन कितने पानी में है, किसी के बतलाने की ज़रूरत है, है? हमको खुद को नहीं पता लगता है हम कितने पानी में, हमें नहीं पता हमारी आंतरिक स्थिति क्या है, हमें नहीं पता हम हम किस किस लेवल पर ऊपर चढ़े हैं कि कितने गिरे हुए हैं, हमें नहीं पता हमारे अंदर में क्या चल रहा है। सबको पता है, कहते भी हैं लोग इस तरह की बोलचाल की भाषा में ऐसा प्रयोग भी करते हैं, पाटनी जी साहब ऐसा प्रयोग भी करते हैं, मुझसे मुझको मेरे से ज़्यादा कौन जानता होगा, क्या मुझको मेरे से ज़्यादा कौन जानता है भरत भाई, मुझको कौन जानता है मेरे से ज़्यादा? ये आप भी कहते होंगे, हर व्यक्ति कहता है इस तरह की बात, मैं ही जानता हूं मैं कैसा हूं। बस देखिए क्या कह रहे हैं, सम्यक ज्ञान होने पर स्वयं को ही यथार्थ भाषित हो जाता है। जब तक सम्यक ज्ञान नहीं है तब तक पता नहीं क्या है, जो कुछ भी चलता होगा। जैसे ही सम्यक ज्ञान हो गया, जैसे ही यथार्थ ज्ञान हो गया, जैसे ही भेद विज्ञान हो गया, अब भेद विज्ञान हो जाने के बाद अब खुद को ही पता लग गया, यार मैं तो गलती पर था भाई साहब, ओह मैं कहाँ जा रहा हूँ यार, मैं दुनिया को दिखाने के लिए कर रहा हूँ, मैं प्रदर्शन के लिए कर रहा हूँ, दिखावा है, प्रदर्शन है। अरे नहीं यार भैया, ये जिन धर्म आत्म कल्याण के लिए मिला है, ये जिन धर्म दूसरों के लिए नहीं मिला है, ये जिन धर्म कोई औरों के लिए नहीं है, ये जिन धर्म अपने आप के लिए, ये वीतरागी संतों की वाणी किसी और के लिए नहीं है, ये तो मेरे लिए है। क्या देखिए क्या कह रहे हैं, उपदेश तो वचनात्मक है, एक एक शब्द बड़ा गंभीरता से लिखते हैं पंडित जी साहब। उपदेश तो वचनात्मक है भैया, शब्दात्मक है, ये पूरा का पूरा उपदेश वचनात्मक है, और आत्मा तो वचनातीत है। अब बड़ा गजब का कमाल है भाई साहब, यहाँ वस्तु स्वरूप बड़ा गजब का है। उपदेश तो वचनात्मक ही दिया जाएगा और आत्मा वचनातीत है, आत्मा शब्दातीत है, आत्मा विकल्पातीत है। अब क्या करें? बोले सुनो, भले ही वचनात्मक उपदेश है, भले ही वचन जड़ है, क्या भले ही वचन पौद्गलिक हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ये वचन इतना काम तो करते हैं, अंदर तक असर करते हैं। पंडित जी साहब, टोडरमल जी साहब, आपके ये शब्द भले ही पौद्गलिक हों, लेकिन फिर भी आपके इन शब्दों में इतनी ताकत है जो चेतन को चैतन्य तत्व की अनुभूति के लिए प्रेरणा प्रदान करती है। क्या इन जीवों को धर्म मार्ग में लगने के लिए और लगे रहने के लिए संबल प्रदान करती है ये बातें। इसलिए इन्हें पौद्गलिक कह करके, इन्हें जड़ कह करके इनसे विरक्त होने की जरूरत नहीं है। इन शब्दों में बड़ी ताकत है भाई साहब। इन शब्दों को अकेला जड़ स्वीकार करेंगे तो तीर्थंकर परमात्मा की दिव्य ध्वनि भी जड़ है।
भले ही जड़ होगी, लेकिन यदि इन शब्दों को समझा जाए, यदि इन शब्दों की गहराई में जाया जाए, तो ये शब्द आत्मकल्याण करा देने में समर्थ होते हैं। उपदेश तो वचनात्मक है तथा वचन द्वारा अनेक अर्थ युगपत नहीं कहे जाते, ये भी बात समझ लेना। बड़ा अनेकांतिक निरूपण करते हैं पंडित जी, बहुत बैलेंस रख करके बात करते हैं, एक एक शब्द को बड़ा गहराई से समझते हैं, समझाते हैं।
शब्द ब्रह्म रूप है।
शब्द ब्रह्म है। देखो क्या कह रहे हैं पंडित जी, वचन द्वारा अनेक अर्थ युगपत नहीं कहे जाते। आप क्या सोच रहे हैं राजीव जी भाई साहब आगरा वाले, बोलो आप क्या सोच रहे हैं? अरे यार, आप किसी पंडित का, किसी विद्वान का, किसी वक्ता का एक वाक्य सुनकर के आप उसके बारे में यदि कुछ धारणा बना लेते हैं तो आप गलतफहमी में हैं। वो जो विद्वान वक्ता हैं, वो विद्वान वक्ता यदि सच में जिन धर्म का अनुयायी है तो भिन्न भिन्न समय पर जहां जैसी विवक्षा होगी वहां उस तरह का प्रतिपादन करेगा, अनेकांतिक प्रतिपादन होगा, स्यादवाद शैली में प्रतिपादन होगा। ऐसा है जो बात कही जा रही है। अरे देखो अभी तो कैसे शब्द दे दिए, शास्त्राभ्यास निरर्थक है। लो यार क्या बात कह रहे हो। अब कोई आदमी इस लाइन को पकड़ करके बैठ जाए, शास्त्राभ्यास निरर्थक है, प्रतिक्रमण जहर है, और, और क्या पढ़ा था अभी अपन ने ऊपर वाक्य, निर्विकल्प दशा को अंगीकार करे तो उल्टा विकार होगा। अब माथा घूम जाए भाई साहब ये वाक्य सुन करके कोई व्यक्ति यदि चला जाए और इस वाक्य को लिख करके यदि कहीं कोई टांग देवे, निर्विकल्प दशा को अंगीकार करे तो उल्टा महादोष होगा, विकार उत्पन्न होगा, तो लोग कहेंगे यार ये क्या है, ये क्या बात कर रहा है यार, ये कौन है ये निर्विकल्प दशा को अंगीकार करने को बुरा कह रहा है, मुमुक्षु समाज में बैठने देंगे क्या उसे, बतलाओ मेरे को। क्या सोचना जरा गंभीरता से। आलोक जी भाई साहब कारंजा वाले ये जो बात कह रहे हैं यहाँ पर, इन इन शब्दों में टोडरमल जी के इन शब्दों को सुनकर के ऐसे बात यदि कोई व्यक्ति, कोई वक्ता आपकी सभा में कहे, आगे पीछे की बात नहीं, और पांच मिनट तक ये कहे इसी तरह की बात, निर्विकल्प दशा अंगीकार करने से उल्टा अकार्यकारी होगा, तो आप उसे बैठने दोगे क्या गद्दी पर? नहीं बैठने देंगे। और सारी बातें कहने के बाद में फिर कहे ये तो वाक्य टोडरमल जी का है। अच्छा टोडरमल जी ने लिखा है क्या? अच्छा अच्छा फिर तो ठीक है, फिर तो ठीक है। <laughs> अब क्या बात, बातें बदल गई। टोडरमल जी ने कहा है तब तो ठीक है, आप कह रहे हो तो ठीक नहीं है। राग आत्मा का स्वभाव है, आप तैयार हैं इस बात को मानने के लिए? क्या बोलो?
घबराना नहीं, घबराना नहीं। क्या आप मेरे सामने बैठे हुए हैं, मैं बहुत समझ करके संभल करके बोलता हूं, मुझे मालूम है। राग आत्मा का स्वभाव है, राग जीव का स्वभाव है।
व्याख्यान आप दीजिए।
सुनील जी सर्राफ साहब, कई लोग रिजेक्ट कर देंगे एकदम इस बात को सुन करके, तुरंत पलट करके, यार संजीव जी यार क्या हो गया यार आपको, यार ऐसी ऐसी बातें कह रहे हो यार आप, यार उल्लास भाई कैसी बातें कह रहे हो आप, ऐसा कैसे यार राग को स्वभाव कह रहे हो, राग को स्वभाव कह रहे हो, राग तो विभाव है पंडित जी, आपको इतना सा भी पता नहीं है क्या? क्या आचार्य अमृतचंद्र स्वामी को रख दूं आपके सामने फिर तो मान लोगे आप? अच्छा अमृतचंद्राचार्य देव ने राग को स्वभाव लिखा है, क्या बात कर रहे हो? राग को आत्म भगवान कहने वाले, आत्मा को भगवान कहने वाले अमृतचंद्राचार्य देव के, हाँ जी, प्रवचन सार परिशिष्ट अमृतचंद्राचार्य, सैंतालीस नयों का प्ररूपण। क्या हमारे जितने विद्वान लोग सुन रहे हैं, सारे विद्वान लोगों ने देखा होगा, पढ़ा होगा, नय चक्र पढ़ा होगा। एक नियति नय है, एक अनियत नय है। राग आत्मा का स्वभाव है, लेकिन उसे अनियत स्वभाव कहा गया है। क्या? बोलो, अनियत स्वभाव कहा है वीरेंद्र जी उसे? बोलो निपुण भाई, उसे अनियत स्वभाव कहकर के पुकारा गया है, स्वभाव कहकर के पुकारा गया है भाई अखिलेश जी, अनियत स्वभाव है। अमृतचंद्राचार्य लिख रहे हैं, और दादा का प्रतिपादन देखना और गुरुदेव के प्रवचन सुनना इसके ऊपर, नए प्रज्ञापन के ऊपर आपको स्पष्टीकरण समझ में आएगा। भैया जिस वस्तु में राग रूप परिणमन करने की योग्यता ही नहीं हो, जिसमें स्वभाव ही नहीं हो, वो राग रूप परिणमन नहीं करती है। क्या इसमें राग रूप परिणमन करने की योग्यता नहीं है, सामर्थ्य नहीं है? मैं ज्ञायक हूं। इसमें राग रूप परिणमन करने की योग्यता नहीं है, इसमें स्वभाव ही नहीं है राग रूप परिणमन करने का। जीव में स्वभाव है विनीत जी भाई साहब, जीव में स्वभाव है राग रूप परिणमन करने का, जीव का स्वभाव है, अनियत स्वभाव है, स्वभाव है लेकिन अनियत स्वभाव है, बदला जा सकता है, पर्याय में स्वभाव है। क्या जैसे समझ लीजिए, अग्नि में यदि किसी वस्तु को गर्म करने की ताकत है, अग्नि में, ठीक है ना, अब अग्नि में गर्म करने की ताकत है, लेकिन कौन सी वस्तु गर्म होगी? बोले जिस वस्तु में गर्म होने की योग्यता होगी वही गर्म होगी। क्या तो उस, उस वस्तु में गर्म होने की योग्यता नहीं हो तो, तो बोले कितनी भी आग जलाओ, दुनिया में ऐसे कितनी तरह की चीजें होती है जो फायर प्रूफ होती है। क्या अब वो फायर प्रूफ जितनी भी चीजें हैं उनको अग्नि का असर नहीं होता है। आप अग्नि कितनी भी जलाओ आप तो असर नहीं होता है, क्योंकि उनमें जलने की योग्यता नहीं है। इसी तरह से जड़ पदार्थों में राग विकार भाव रूप परिणमन करने की योग्यता नहीं है। क्या अनियत स्वभाव का है, अनियत स्वभाव, डरने की जरूरत नहीं है।
पानी का गर्म होना स्वभाव है या नहीं है? लिखा है? हाँ है भाई साहब, लेकिन उसका अनियत स्वभाव है। यदि पानी में गर्म होने का स्वभाव नहीं होता तो अग्नि के संपर्क में आने के बावजूद भी पानी गर्म नहीं होता। ज्यादा नहीं कहना है, मुख्य रीति से तो यही बात समझना कि वो राग विभाव है, राग विकार है, ठीक है ना। राग तो विकार ही है, वो तो किसी अपेक्षा से कह दिया गया है, लेकिन जिस अपेक्षा से कह दिया गया है उस बात को भी मतलब स्वीकार करने योग्य है, मेरा ये कहना है। सामान्य रीति से जब भी चर्चाएं चलेंगी तो यही कहा जाएगा, यही कहा जाना चाहिए, राग विभाव है, राग विकार है, राग एक समय की पर्याय में है, राग नाशवान है, राग का और भगवान आत्मा का अभाव है, अतद्भाव संबंध है, ज्ञान के प्रदेश न्यारे हैं, राग के प्रदेश न्यारे हैं, दोनों भिन्न भिन्न हैं। हैं समयसार की एक सौ इक्यासी, एक सौ बयासी, एक सौ तिरासी गाथा, अमृत चंद्राचार्य की टीका, ज्ञान के प्रदेश राग के प्रदेश न्यारे न्यारे हैं, राग तो मेरे में है ही नहीं, बिल्कुल बराबर इन बातों को स्वीकार करना। लेकिन यदि कहीं किसी वक्ता के माध्यम से किसी प्रसंग में कहीं किसी शास्त्र में एक वाक्य यदि ऐसा पढ़ने को मिल जाए कि आत्मा का स्वभाव है राग, राग करना जीव का ही स्वभाव है, तो भी डरना नहीं। मैं ये कह रहा हूं, वाक्यों को देख करके डरा नहीं जाता है, बातों को सुन करके घबराहट नहीं होनी चाहिए, बातों को सुन करके उनकी गहराई में जाने का प्रयत्न किया जाना चाहिए। ये टोडरमल जी कह रहे हैं सम्यक ज्ञान होने पर सारी बातें यथार्थ रीति से भाषित, भाषित होती है भैया, लेकिन इतना पेशेंस होना चाहिए अंदर में, इतनी पावर अपने अंदर में बढ़ाओ कि हम बात को स्वीकार कर सकें। इतना पेशेंस कहाँ है हमारे सामने? हम तो सामने, हमने जिग्नेश भाई एक बात आपकी सुन ली और हमने आपको रिजेक्ट कर दिया, हटाओ ये क्या है, ये गलत बात कहता है, ये तो गलत बात बोलता है। जिनागम में क्या हजारों अपेक्षाएं नहीं है, नाना विवक्षाएं नहीं है, ये क्यों पढ़ रहे हैं अपने आठवां अधिकार? इसीलिए तो पढ़ रहे हैं। देखिए पेज नंबर 26 पर राग को आत्मा का बतलाया है टोडरमल जी साहब ने। चलो देखो यहाँ क्या वाक्य है। समय तो ऐसा दौड़ता है, थोड़ी सी चर्चा करते ही थोड़ा सा किसी लाइन के बारे में विस्तार करने लग जाओ तो समय भागने सा लगता है। बड़ा सुंदर पैराग्राफ था। उपदेश तो वचनात्मक है। अब टोडरमल जी क्या कहेंगे उसे, नो ऑब्जेक्शन बात कह रहे हैं, भैया ऑब्जेक्शन मत करना मेरी बात को सुन करके, ये पंडित जी कह रहे हैं यहाँ। उपदेश तो वचनात्मक है तथा वचन द्वारा अनेक अर्थ युगपत नहीं कहे जा सकते। हम जब बात कहेंगे, टोडरमल जी कह रहे हैं, हम जब बात कहेंगे तो एक समय में एक ही वाक्य कहा जाएगा, हम जब बात कहेंगे तो एक समय में एक ही तरह से निरूपण किया जाएगा, इसलिए उपदेश तो एक ही अर्थ की मुख्यता सहित होता है। क्या डिस्क्लेमर दे रहे हैं, ऐसा समझ लो अवनीश भाई, और क्या कहें।
डिस्क्लेमर जैसा ही है और क्या है भैया, एक समय में तो एक ही बात कहूंगा यार, आप, आप मेरे को यदि आप गलत समझ रहे हो तो आप मेरे दूसरे प्रवचन को सुन करके देखना तो आपको बात क्लियर हो जाएगी। आज यदि मेरे मुख से आप ये चारित्र की चर्चाएं विशेष सुन करके आपको किसी तरह का भ्रम हो गया हो तो मेरा दूसरा प्रतिपादन सुन करके देख लेना, जहां इनको जड़ की क्रियाएं कह करके इनका निषेध किया गया होगा, तो आपका भ्रम मिट जाएगा कि मेरी मान्यता कैसी है, मेरी धारणा कैसी है। बोलो, हम क्या मानते हैं, हम क्या सोचते हैं, क्या हमारा व्यक्तिगत मानना कैसा है, जिनवाणी के अनुसार है या नहीं है, ये आप एक वाक्य के आधार पर कैसे निर्णय करेंगे? किसी दिन हमारे को डोसे खाते हुए देख लेंगे आप तो आप कह देंगे कि अरे तो डोसे खा रहा है पंडित जी, ये तो ये तो बराबर नहीं है। हेलो, आप क्या करें बोलो? टोडरमल जी कह रहे हैं भैया युगपत थोड़ी ना हो सकती है एक बात, नित्यता की चर्चा चल रही है तो नित्य ही कहेंगे, अनित्यता की चर्चा चल रही है तो अनित्य ही कहेंगे। पीछे हमने बात कही थी एक सातवें अध्याय के अंदर एक बात बड़ी जबरदस्त आई थी, हमेशा कहता हूं आज रिपीट तो नहीं करने का मन है, लेकिन इसी तरह की बात किसी व्यक्ति को समझा रहे थे कि आत्मा तो अमूर्तिक होता है। नए चक्र की कक्षा के अंदर विशेष रूप से पढ़ाते हैं विद्यार्थियों को समझाते समय, नए चक्र के विद्यार्थियों को जब टोडरमल जी साहब ने वो प्रकरण दिया ना, उभयावासी के अंदर एक प्रकरण दिया था पंडित जी साहब ने, वहां पंडित जी साहब ने ऐसा लिखा था कि निश्चय से तो आत्मा परद्रव्य से भिन्न, स्वभाव से अभिन्न, स्वयं सिद्ध वस्तु है, जो उसे नहीं पहचानते, यदि उन्हें उसी प्रकार कहते रहें तो वे समझ नहीं पावे। तीन तर्क दिए थे। इसी तरह से निश्चय से तो आत्मा अभेद है, उसे उसी प्रकार समझाते रहें तो वे समझ नहीं पावे। इसी तरह से तीसरी बात कही, निश्चय से तो वीतराग भाव ही मोक्ष मार्ग है, जो उसे नहीं पहचानते, इसलिए उन्हें परद्रव्य का निमित्त मिटने आदि की अपेक्षा से व्रतशील संयम आदि का उपदेश दिया है। तीन तर्क दिए थे। अब भैया निश्चय निश्चय की बात कहते रहो तो समझ ही नहीं पाएगा सामने वाला आदमी, कैसे समझाओगे आप उसको? तो कभी व्यवहार की मुख्यता से समझाया जाता। रोगी कैसा है, बीमार कैसा है, आत्मा कैसा है, और हम किसी विद्यार्थी को समझा रहे थे, किसी व्यक्ति को समझा रहे थे, किसी सज्जन को समझा रहे थे, स्मारक के बाहर खड़े रह करके, गेट पर खड़े रह करके समझा रहे थे, और पांच सात विद्यार्थी उधर से गुजरते हुए निकले। हमने कहा भैया आत्मा तो अमूर्तिक होता है, समझा रहे थे उसको। अब इतने में दूसरे व्यक्ति जो उधर थे, हमारे विद्यार्थी नए चक्र, अरे भाई साहब क्या बात कर रहे हो आप, आत्मा को अमूर्तिक कह रहे हो, इसमें तो अतिव्याप्ति दोष आता है आत्मा को अमूर्तिक कहने पर, आप ये कैसी बात कह रहे हो? दो सौ बावन नंबर पेज पे चर्चा है, आत्मा को अमूर्तिक कह रहे हो, अतिव्याप्ति दोष आएगा इसके अंदर तो। अमूर्तिक तो धर्म द्रव्य भी होता है, अमूर्तिक तो अधर्म द्रव्य भी होता है, अमूर्तिक तो आकाश द्रव्य भी होता है, अमूर्तिक तो काल द्रव्य भी होता है, अतिव्याप्ति दोष आ जाएगा, गलत निरूपण कर रहे हो आप। मैंने कहा भैया बेटा सुन, नए चक्र पढ़ रहे हो ना, पढ़ते हो ना आप? यहाँ नए चक्र तो पढ़ते हैं, लेकिन ये न्याय की बातें हैं, ये तो आपने भी पढ़ी होगी भाई साहब, ऐसा गलत निरूपण कर रहे हो आप। आपको पता है चर्चा क्या चल रही थी भैया? क्या आपको मालूम है चर्चा क्या चल रही थी?
कि नहीं हमें पता नहीं है चर्चा, लेकिन चर्चा का क्या करना है, आत्मा को अमूर्तिक कैसे कह सकते हो आप? मैंने कहा क्यों, आत्मा के में अमूर्तिक नाम का गुण है नहीं क्या? हर बात को लक्षण की दृष्टि से देखना जरूरी है क्या? चर्चा ये चल रही थी, ये सज्जन जो मेरे पास में आए हैं ये बड़े घबराते हुए आए और ये कह रहे हैं रात को दो बजे से सोया नहीं मैं, बुखार चढ़ गया है, तबीयत खराब हो गई है। कि क्या हुआ कि रात को दो बजे टॉयलेट के लिए उठा था और आत्माओं को इधर उधर जाते हुए देखा मैंने, भूत प्रेतों को जाते हुए देखा मैंने, सफेद, बिल्कुल सफेद। मैंने कहा कैसा दिख रहे थे? बोले सफेद सफेद दिखाई दे रहे थे, आत्माएं भटक रही थी यहाँ। तो मैं इनको क्या समझाऊं बतलाओ, इनका भूत उतारने के लिए यही समझाना पड़ेगा ना इनको कि तुम जिसे भूत समझ रहे हो वो भूत नहीं है, जिसे तुम आत्मा समझ रहे हो वो आत्मा ही नहीं है। कोई सफ़ेद कपड़ों के अंदर कोई गुजर रहा होगा इधर से उधर, गलत फहमी हो गई है, आत्मा तो अमूर्तिक होता है, आत्मा तो दिखा, यही तो समझाना पड़ेगा ना। हम क्या निरूपण कर रहे हैं, कभी अमूर्तिक कह करके निरूपण किया जाएगा, कभी ज्ञानवान, कभी सुख स्वभावी कह करके निरूपण किया जाएगा। आत्मा को समझाया जाता है, जैसा मरीज होगा उसका उपचार उसी तरह से तो, और एक बार में एक ही बात कही जाएगी। जब लक्षण निकालने का प्रकरण आएगा तब हम ही ये कहेंगे कि आत्मा को अमूर्तिक कहने में अतिव्याप्ति दोष आता है, ये बात सही नहीं है, उस समय हम ही ये बात कहेंगे। लेकिन यहां ये बात नहीं कहेंगे क्या कि इसमें अतिव्याप्ति दोष है। यहां तो यही समझाएंगे कि तू पक्के से समझ लेना आत्मा अमूर्तिक होता है, तुझे आत्मा फात्मा कुछ नहीं दिखी है, ये पक्के से समझ लेना इस बात को। देखिए जरा बात क्या कह रहे हैं यहाँ, पूरी हो गई बात वैसे। इसलिए उपदेश तो एक ही अर्थ की मुख्यता सहित होता है। अब ये टोडरमल जी साहब ने अगला जो पैराग्राफ है उसमें स्यादवाद शैली को, स्यादवाद विचार को, अनेकांतिक पद्धति को है, किस तरह से उपदेश के सच्चे फल को यदि आपको प्राप्त करना है तो कैसी शैली को अपनाना चाहिए, ये पंडित जी साहब ने बड़ी सुंदर बातें कही है कि उपदेश की इन सब बातों को किस तरह से मैक्सिमम रिजल्ट ग्रास्प किया जा सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा फल उपदेश का कैसे प्राप्त किया जा सकता है, इस बात को पंडित जी साहब ने आगे बतलाया है। समय से जो लोग नौ बीस पर राइट टाइम आकर के बैठेंगे वे इस पैराग्राफ का लाभ ले सकेंगे, देर से आने वालों के लिए तो पैराग्राफ आगे बढ़ जाएगा, है ना। अभी की बात को यहीं विराम देता हूँ। आज तो आत्मा, ये अनेकांतिक चर्चाएं आज शाम की प्रवचन में भी चलने वाली है। आत्मा करता है कि आत्मा अकर्ता है, आत्मा भोगता है कि आत्मा अभोक्ता है, आत्मा मूर्तिक है कि आत्मा अमूर्तिक है, ये चर्चाएं भी आज शाम को संयम प्रकाश प्रवचन नंबर बाईस में चलने वाली है। बाईस नंबर का प्रवचन संयम प्रकाश का, बड़ी मार्मिक चर्चाएं हैं, आप उसका अवश्य लाभ लेते रहें। जनवाणी स्तुति।
निज निधि निज में बताई, यह अनंत उपकार है। उसके लिए जिन वाणी माँ को वंदना शत बार है, वंदना शत बार है। नमो अरिहंताणं, नमो सिद्धाणं, नमो ऐर्याणं, नमो वज्राणं, नमो सर्वेषां।